नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं 7 जनवरी के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और पहला क्वेश्चन होगा, 28 फरवरी 2022 को विज्ञान दिवस होता है, ये तो आप जानते हैं। इसकी थीम डिक्लेयर कर दी गई है। तो प्रश्न यहाँ पर यह बनेगा कि 28 फरवरी 2022 की यानी कि विज्ञान दिवस की थीम क्या होगी, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, जी हाँ, ऑप्शन सी, यानी कि सतत भविष्य के लिए विज्ञान व प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। विकल्प सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, अभी हाल ही में केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम सतत भविष्य के लिए विज्ञान व प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण को घोषित किया है, यानी कि integrated approach in science and technology for sustainable future. याद रखिएगा कि विश्व विज्ञान दिवस होता है 10 नवंबर को और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस ये कब होता है? 28 फरवरी को। तो दोनों को याद रखिएगा, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को कौन लॉन्च किया है, यानी कि कौन सी संस्था वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को लॉन्च करती है? और इसका उत्तर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यानी कि IMF। IMF that's mean International Monetary Fund. स्थापना होती है 27 दिसंबर 1945 को। मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। कुल मिला के इसके 190 सदस्य देश हैं और अध्यक्ष कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। ये भी आपको याद रखना है। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल यानी कि यूएसआईबीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये हैं, इनका नाम है ऑप्शन डी यानी कि अतुल केशव। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट है। तो अमेरिका के चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने अमेरिका भारत व्यापार परिषद के अध्यक्ष के तौर पर अतुल केशव की नियुक्ति का ऐलान किया है। अतुल इस पद की जिम्मेदारी 5 जनवरी से संभालेंगे। उन्होंने हाल ही में दिल्ली में अमेरिका के अंतरिम राजदूत जॉर्ज डी अफेयर के तौर पर सेवाएं दी थी और इस दौरान वे अमेरिकी दूतावास की पूरी टीम का नेतृत्व भी कर रहे थे। याद रखिएगा, अतुल केशव ये निशा देसाई की जगह लेंगे। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में विश्व युद्ध अनाथ दिवस। अब देखिए यहाँ पर विश्व को अलग करिएगा, ठीक है। विश्व युद्ध अनाथ दिवस यानी कि world day of war orphans 2022 कब मनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया गया।
तो संघर्ष के कारण अपने माता पिता को खो चुके बच्चों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों जनवरी में अब तक जो महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए उसमें 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस मनाया गया, डीआरडीओ दिवस मनाया गया था अभी 1 जनवरी को ही, ये भी याद रखना। 4 जनवरी को क्या मनाया गया था? विश्व ब्रेल दिवस। और 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? सही जवाब इसका ऑप्शन सी है, यानी कि पुडुचेरी में। तो देखिए दोस्तों, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के द्वारा नेशनल यूथ फेस्टिवल 2022 का आयोजन पुडुचेरी में किया जाएगा। इसका आयोजन 12 से 16 जनवरी तक, यानी कि 12 जनवरी को मनाया जाता है ना भारतीय युवा दिवस, तो युवा दिवस से इसकी शुरुआत होगी और ये 16 जनवरी तक चलेगा। 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती होती है, जिसे युवा दिवस के रूप में घोषित किया गया है। और ये भी याद रखना कि 2021 में इसका 25वां संस्करण आयोजित किया जाएगा। देखिए दोस्तों, ये तस्वीर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि union minister of youth affairs and sports Anurag Thakur और लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पुडुचेरी कौन है? डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। उन्होंने लोगो और मस्कट को 25वें नेशनल यूथ फेस्टिवल के लिए इसे अनवेल किया है, इसको लॉन्च किया है और इसका आयोजन 12 से 16 जनवरी तक होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसको नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है? सक्षम युवा, समर्थ युवा, यानी कि कैपेबल यूथ, फोर्सफुल यूथ या एबल यूथ, स्ट्रॉन्ग यूथ। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो किस देश के कृत्रिम सूरज ने, आर्टिफिशियल सन ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, यानी कि चाइना ने। तो देखिए दोस्तों, चीन के कृत्रिम सूरज ने एक बार फिर से नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। हेफई में स्थित चीन के इस न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर से 1056 सेकेंड या करीब 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकली। चीन की इस सूरज ने नया रिकॉर्ड गत 30 दिसंबर को बनाया है। यह अब तक का सबसे ज़्यादा समय है जब इतनी ऊर्जा इस परमाणु रिएक्टर से निकली है। इससे पहले इस नकली सूरज ने 1.2 करोड़ डिग्री ऊर्जा निकाली थी और इस बीच चीन के इस नकली सूरज से निकली अपार ऊर्जा से दुनिया भी परेशानी में आ गई है। चीन के अनुसार इससे एक संलयन आधारित परमाणु रिएक्टर को चलाने का ठोस वैज्ञानिक और प्रयोगात्मक आधार मिल गया है। इस कृत्रिम सूर्य को प्रायोगिक उन्नत सुपर कंडक्टिंग टोकामक EAST नाम दिया गया है। तो याद रखिएगा कि ये एक ऐसा आविष्कार है जो मानवता के लिए पता नहीं लाभदायक होगा या हानिकारक होगा। हालांकि इसका आविष्कार चाइना ने तो कर ही डाला है।
अंक ज्योतिष, जिसे आप न्यूमरोलॉजी कहते हैं, न्यूमरोलॉजी, तो अंक ज्योतिष पर किसने पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए यानी कि जेसी चौधरी ने। तो दोस्तों अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड भारत के मशहूर अंकशास्त्री जेसी चौधरी ने बनाया है। उन्होंने यह उपलब्धि करीब 6000 प्रतिभागियों को प्राचीन विज्ञान के बारे में शिक्षित करके हासिल की है। ये प्रतिभागी अमेरिका, ब्रिटेन, मध्य एशिया और भारत से शामिल हुए थे। इस पहल की शुरुआत Guinness record adjudicator Swapnil Jain ने की थी। उन्होंने कहा कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड लंदन कार्यालय ने इस उपलब्धि के लिए खुद एक नई श्रेणी खोली है और यह वर्ष 2022 के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। और दोस्तों इसी के साथ आपको बता दें, जेसी चौधरी से मिलता जुलता एक नाम आपको याद आएगा, इनका नाम है एंडी जेसी, जिन्हें अमेजन का सीईओ घोषित किया गया है। फुमजिले मलाम्बो जो कि आपके विकल्प में है, तो फुमजिले मलाम्बो को ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था। फैरोज बैथा वीथर को, फैरोज फैजा वीथर को बांग्लादेश 2021 का चेंज मेकर अवार्ड जीता है। ये कहाँ के हैं? बांग्लादेश के। और एस वी चौधरी का नाम आपको याद होना चाहिए। 2021 का नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड दिया गया था एस वी चौधरी को। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में उड़ीसा का कौन सा जिला पहला बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया गया है? तो अगर आप देखेंगे ये उड़ीसा का मैप है जिसमें ये जिला है आपका और ये है गंजाम जिला, यानी कि विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। बात यहाँ पर उड़ीसा की हो रही है तो राजधानी मिलेगी आपको भुवनेश्वर, और कोविड के खिलाफ 100% टीकाकरण वाला जो पहला शहर बना था वो भुवनेश्वर ही बना था। भारत की पहली चेस एकेडमी कहाँ पर खुलेगी? भुवनेश्वर में। वर्ल्ड स्किल सेंटर खोला गया भुवनेश्वर में। कोविड योद्धा स्मारक बनाया गया भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर ने तीसरी बार लगातार कायाकल्प पुरस्कार भी जीता। देश का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया भुवनेश्वर में, और देश का पहला टायर पार्क ये कहाँ पर बना था? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। चौबीस गुणे सात यानी कि चौबीस घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल वाला शहर बन गया था पुरी, जो कि उड़ीसा में है। टी सेतु पुल बनाया गया, उड़ीसा का सबसे लंबा पुल होगा, कटक जिला महानदी पर स्थित है। इसकी लंबाई होगी तीन दशमलव चार kilometre. Longest dam of India जो कि हीराकुड डैम है, ये महानदी पर है। और बाराबत्ती स्टेडियम और राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र ये भी आपको मिलेंगे कटक में ही, कटक महानदी के तट पर बसा हुआ है। तो ये सारे प्रश्न आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में रिजर्व बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय प्रेक्षण व्यवसाय के लिए किस बैंक को मंजूरी प्रदान की है? अंतर्राष्ट्रीय प्रेक्षण व्यवसाय के लिए यानी कि आपको पता होगा अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी जिसके मुताबिक दुनिया में सबसे अधिक रेमिटेंस प्राप्त करने वाला जो देश है वो कौन सा देश है? तो ये भारत ही है। और अंतर्राष्ट्रीय प्रेक्षण व्यवसाय यानी कि रेमिटेंस के लिए फिनो पेमेंट बैंक को मंजूरी मिल गई है रिजर्व बैंक के द्वारा। अच्छा, फिनो पेमेंट बैंक के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? ये हैं पंकज त्रिपाठी, आपको याद होगा, जाने माने कलाकार हैं।
और फिनो पेमेंट बैंक को रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल ऑब्जर्वेशन बिजनेस के लिए मंजूरी दी है। फिनो पेमेंट बैंक की स्थापना होती है 2006 में, मुख्यालय बंबई में है, अध्यक्ष है महेंद्र कुमार चौहान और एमडीसीओ कौन है? ऋषि कुमार गुप्ता हैं। हाल ही में किसने इजरायली साइबर सिक्योरिटी स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण कर लिया है? तो जो साइबर सिक्योरिटी है उसको बढ़ाने के लिए इजराइल का सिंप्लीफाई का जो नामक कंपनी है इसका अधिग्रहण किया गया है गूगल के द्वारा। तो विकल्प सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, बात गूगल की हो रही है तो गूगल की स्थापना होती है 1998 में, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है। सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई हैं और इसकी स्थापना किसने की थी? लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने। तो अब बारी है रिवीजन की। आज हमने पढ़ा कि 28 फरवरी 2022 विज्ञान दिवस की थीम होगी सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को लॉन्च किया है आईएमएफ ने। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल यानी कि यूएसआईबीसी का अध्यक्ष बनाया गया है? इनका नाम है अतुल केशव। हाल ही में विश्व युद्ध अनाथ दिवस घोषित किया गया था 6 जनवरी को, या मनाया गया 6 जनवरी को। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? पुडुचेरी में। किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये देश चीन है। अंक ज्योतिष पर पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है जेसी चौधरी के द्वारा। उड़ीसा का कौन सा जिला पहला बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया गया है? ये गंजम जिला है। फिनो पेमेंट बैंक को रिजर्व बैंक ने रेमिटेंस के लिए यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रेषण व्यवसाय के लिए मंजूरी दे दी है। और Israeli cyber security startup Simplify का अधिग्रहण किया गया है गूगल के द्वारा। तो ये थे आज के प्रश्नों के रिवीजन। और कल हमने ये पूछा था कि कौन सा देश जनवरी 2022 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता कर रहा है, तो इसका उत्तर था ऑप्शन ए यानी कि भारत। आप सभी के जवाब बिल्कुल सही रहे। और ये रहा आज का प्रश्न। हाल ही में पीएम मोदी ने महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया है। त्रिपुरा, महाराष्ट्र, दिल्ली या हैदराबाद। तो ये हैं आपके ऑप्शन और इसका उत्तर आप जरूर लिखिएगा। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर आप लोग जरूर किया करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। सोशल मीडिया पर हमसे हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो study with gyan prakash लिखकर सर्च कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.